नमस्ते, मैं चंद्रशेखर आप सभी को मैं अपने चैनल diligent academy में स्वागत करता हूं। हम लोग बिहार एसएससी के लिए एक मैथ का सीरीज स्टार्ट किए थे, जिसमें हम लोग प्रत्येक दिन बिहार एसएससी में आए हुए मैथ का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और उस पर आधारित मैथ का क्वेश्चन कर रहे हैं। चलिए आज उस सीरीज में हम लोग आगे की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको सबसे पहले लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। हमारा क्वेश्चन है पचास प्रतिशत एल्कोहल का मात्रा वाले नौ ग्राम लोशन में कितने ग्राम पानी मिलाया जाए कि लोशन में एल्कोहल की मात्रा तीस प्रतिशत हो जाए। तो देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि लोशन में पहले जो है पचास प्रतिशत एल्कोहल था और बाद में हम उसमें पानी मिला रहे हैं, जिसके कारण एल्कोहल की मात्रा कितना हो जा रहा है, तीस प्रतिशत हो जा रहा है। तो देखिए हम यहाँ से हम यहाँ से लोशन में एल्कोहल और पानी का हम रेशियो निकाल सकते हैं। उसके लिए हम क्या करेंगे, इस प्रतिशत को हम फ्रैक्शन में चेंज करेंगे। तो देखिए पचास प्रतिशत को अगर हम फ्रैक्शन में चेंज करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एक बटा दो हो जाएगा। और तीस प्रतिशत को अगर हम फ्रैक्शन में चेंज करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा तीन बटा दस हो जाएगा। यानी यहाँ मिश्रण कितना होगा, यहाँ मिश्रण अगर दो यूनिट होगा तो दो यूनिट में से एक यूनिट एल्कोहल होगा। और यहाँ मिश्रण अगर दस यूनिट होगा तो दस यूनिट में से तीन यूनिट क्या होगा, एल्कोहल होगा। यानी हम यहाँ से हम यहाँ से एल्कोहल और पानी का रेशियो निकाल सकते हैं। देखिए एल्कोहल एक यूनिट होगा तो पानी कितना होगा, एक यूनिट, तब जाके हमारा मिश्रण कितना बन पाएगा, दो यूनिट बन पाएगा। और यहाँ एल्कोहल अगर तीन यूनिट होगा, एल्कोहल तीन यूनिट होगा तो पानी कितना होगा, पानी जो है कितना होगा, सात यूनिट, तब जाके हमारा मिश्रण कितना बन पाएगा, दस यूनिट बन पाएगा। अब देखिए हम इसमें मिला क्या रहे हैं, पानी मिला रहे हैं, यानी जितना एल्कोहल पहले होगा उतना अब भी होगा। अब देखिए यहाँ एल्कोहल कितना है, तीन यूनिट, और पानी कितना है, सात यूनिट, और शुरुआत में एल्कोहल कितना है, एक यूनिट, और पानी कितना है, एक यूनिट। अब देखिए एल्कोहल तो बराबर है, यानी पहले जितना एल्कोहल था उतना अब भी है, हम उसमें केवल पानी मिला रहे हैं। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, एल्कोहल को बराबर करेंगे। अब देखिए बराबर करने के लिए यहाँ एल्कोहल कितना है, तीन यूनिट, और यहाँ कितना है, एक यूनिट। तो देखिए इस एक को तीन बनाने के लिए हम इसमें तीन से गुणा करेंगे, तो हमें इस पूरे रेशियो में तीन से गुणा करना पड़ेगा, हमें इस पूरे रेशियो में तीन से गुणा करना पड़ेगा। तो यहाँ से हमारा रेशियो क्या हो जाएगा, यहाँ से हमारा रेशियो हो जाएगा तीन इस टू तीन हो जाएगा। अब देखिए एल्कोहल कितना है, तीन यूनिट, और पानी कितना है, तीन यूनिट, और बाद में जो है एल्कोहल कितना है, तीन यूनिट, और पानी कितना हो जा रहा है, सात यूनिट। तो देखिए हमने इसमें कितना पानी मिला दिया, हमने जो है इसमें कितना पानी मिला दिया, चार यूनिट पानी मिला दिया। अब देखिए इस चार यूनिट का हमें वैल्यू निकालना है ग्राम में, चार यूनिट का वैल्यू हमें ग्राम में निकालना है। तो चार यूनिट का वैल्यू हम ग्राम में कैसे निकाल सकते हैं। देखिए पहले जो है मिश्रण कितना था, यानी लोशन कितना था, नौ ग्राम था, और यहाँ जो है यूनिट में लोशन कितना है, तीन यूनिट जो है एल्कोहल है और तीन यूनिट क्या है, पानी है। यानी यहाँ लोशन कितना है, छह यूनिट है। यानी इस छह यूनिट का वैल्यू हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, छह यूनिट का वैल्यू हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है नौ ग्राम। छह यूनिट का वैल्यू हमें क्वेश्चन में क्या दिया, नौ ग्राम दिया हुआ है। यानी हम यहाँ से हम यहाँ से दो यूनिट का वैल्यू निकाल सकते हैं। देखिए इस छह को दो बनाने के लिए हम इसमें तीन से भाग देंगे। अगर हम इस साइड तीन से भाग दे रहे हैं तो हमें इस साइड भी तीन से भाग देना पड़ेगा। यानी अगर हम नौ में तीन से भाग देंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, तीन ग्राम हो जाएगा। अब देखिए दो यूनिट का वैल्यू पता चल गया और हमें क्या चाहिए, चार यूनिट का वैल्यू। यानी हम यहाँ से चार यूनिट का वैल्यू निकाल सकते हैं। देखिए इस दो को चार बनाने के लिए हम इसमें दो से गुना करेंगे। अगर हम इस साइड दो से गुना करें तो हमें इस साइड भी दो से गुना करना पड़ेगा। यानी तीन में दो से गुना करेंगे, ये हमारा क्या हो जाएगा, छह ग्राम। यानी उस लोशन में अगर हम छह ग्राम पानी मिला देंगे, उस लोशन में अगर हम छह ग्राम पानी मिला देंगे तो एल्कोहल का मात्रा कितना हो जाएगा, तीस प्रतिशत हो जाएगा। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, छह ग्राम निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन यदि किसी संख्या का दो बटा सातवां भाग अठारह है तो उस संख्या का एक बटा नौवां भाग कितना होगा। तो हमें सबसे पहले क्या निकालना पड़ेगा, संख्या निकालना पड़ेगा। अब देखिए संख्या निकालने के लिए हम यहाँ संख्या को कुछ मान लेते हैं। देखिए हमने मान लिया कि जो हमारी संख्या है वो एक्स है, हमने मान लिया कि जो हमारी संख्या है वो एक्स है। तो हमें क्वेश्चन में क्या दिया कि संख्या का दो बटा सातवां भाग अठारह है, यानी इस एक्स का, इस एक्स का अगर दो बटा सातवां भाग निकालेंगे तो ये किसके बराबर निकल के आ जाएगा, अठारह के बराबर निकल के आ जाएगा। अब देखिए हम इस इक्वेशन से x का वैल्यू निकाल सकते हैं। यहां से हम इस दो से अगर अठारह को काटेंगे तो ये कितने बार में जाएगा, नौ बार में। हम यहाँ क्रॉस गुना करेंगे तो यहाँ से हमारा x क्या निकल के आ जाएगा, x निकल के आ जाएगा, तिरसठ निकल के आ जाएगा। अब देखिए x निकल के आ गया और x हमने क्या मान के रखा है, संख्या, यानी हमें संख्या पता चल गया। तो हमसे पूछ क्या रहा है, हमसे पूछ रहा है उस संख्या का एक बटा नौवां भाग, यानी इस तिरसठ का, इस तिरसठ का हमसे क्या पूछ रहा है, एक बटा नौवां भाग पूछ रहा है। तो देखिए नौ से तिरसठ कितने बार में जाएगा, सात बार में, यानी यहां से हमारा क्या निकल के आ गया, हमारा आंसर निकल के आ गया सात। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, सात निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन है दो संख्याओं का एलसीएम तथा एचसीएफ क्रमशः नब्बे तथा तीन है, यदि उनमें से एक संख्या अठारह है तो दूसरी संख्या क्या होगी। हमें क्या निकालना है, दूसरी संख्या निकालना है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में एलसीएम दिया हुआ है, हमें एलसीएम कितना दिया हुआ है, हमें एलसीएम नब्बे दिया हुआ है। और हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें जो है एचसीएफ दिया हुआ है, एचसीएफ हमें कितना दिया हुआ है, तीन दिया हुआ है। और हमें क्या दिया हुआ है, पहली संख्या दिया हुआ है, पहली संख्या हमें क्या दिया हुआ है, अठारह दिया हुआ है। और हमसे पूछ क्या रहा है, हमसे पूछ रहा है दूसरी संख्या, हमसे पूछ क्या रहा है दूसरी संख्या। तो देखिए एक हमारा कंसेप्ट होता है, एक हमारा कंसेप्ट होता है पहली संख्या गुने दूसरी संख्या इक्वल टू एलसीएम गुने एचसीएफ। अब देखिए हम यहाँ पहली संख्या का वैल्यू पुट करेंगे, एलसीएम का वैल्यू पुट करेंगे और एचसीएफ का वैल्यू पुट करेंगे तो इस इक्वेशन से दूसरी संख्या हमारी निकल के आ जाएगी। अब देखिए पहली संख्या क्या है, पहली संख्या अठारह, हमसे दूसरी संख्या पूछ रहा है, एलसीएम हमें कितना दिया हुआ है, एलसीएम हमें 90 दिया हुआ है और एचसीएफ कितना दिया हुआ है हमें 3 दिया हुआ है। अब देखिए 18 से 90 कितने बार में जाएगा, 5 बार में। हम यहाँ 5 में 3 से गुना करेंगे, यहाँ से हमारी दूसरी संख्या क्या निकल के आ जाएगी, 15 निकल के आ जाएगी। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, 15 निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन है 5 व्यक्ति 5 केले 5 मिनट में खाते हैं तो 20 व्यक्ति 20 केले कितने मिनट में खाएंगे। तो देखिए हम इस क्वेश्चन को एमडीएच फार्मूला से बना सकते हैं। हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि पांच व्यक्ति पांच व्यक्ति पांच केले, पांच व्यक्ति पांच केले 5 मिनट में खाते हैं। तो हमसे पूछ क्या रहा है, हमसे पूछ रहा है कि 20 व्यक्ति 20 व्यक्ति 20 केले, 20 व्यक्ति 20 केले कितने मिनट में खा पाएंगे। अब देखिए हम इस इक्वेशन से x का वैल्यू निकाल सकते हैं। यहां से हमारा 20 से 20 कट जाएगा, यहां से हमारा 5 से 5 कट जाएगा। x क्या निकल के आ गया, x निकल के आ गया 5 मिनट, यानी हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, 5 मिनट निकल के आ गया। यानी 20 व्यक्ति 20 केले कितने मिनट में खा पाएंगे, 5 मिनट में खा पाएंगे। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन है किसी कॉलेज के मतदान में जो दो प्रत्याशियों के बीच था, जिस प्रत्याशी को 62% मत मिले वह 144 मतों से जीत गया। कुल पड़ने वाले मतों की संख्या क्या है, हमें क्या निकालना है, कुल मतों की संख्या निकालना है। तो देखिए कुल मतों की संख्या अपने आप में क्या होगा, 100% होगा। कुल मतों की संख्या अपने आप में क्या होगा, 100% होगा। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया है कि एक उम्मीदवार को जो है 62% मत मिल रहा है, एक उम्मीदवार को 62% मत मिल रहा है, यानी दूसरे को जो है शेष मत मिल रहा होगा। देखिए कुल मत अपने आप में क्या है 100%, एक को जो है 62% मिल गया तो दूसरे को कितना मिलेगा, हम 100 में से अगर 62 माइनस करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा 38%, यानी दूसरे को जो है 38% मत मिल जाएगा। दूसरे को कितना मत मिल जाएगा, दूसरे को जो है 38% मत मिल जाएगा। अब देखिए 62% मत प्राप्त करने वाला उम्मीदवार दूसरे उम्मीदवार से कितना प्रतिशत मतों से जीत जाएगा। तो देखिए इसके लिए हम क्या करेंगे, इस 62% में से 38% को माइनस करेंगे तो यहां से हमारा क्या निकल के आ जाएगा 24%, यानी 24% मतों से जीत जाएगा। लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि 144 मतों से जीत रहा है, 144 मतों से जीत रहा है, यानी इस 24% का वैल्यू हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है 144 दिया हुआ है। तो हम यहां से 1% का वैल्यू निकाल सकते हैं। 1% का वैल्यू क्या हो जाएगा, 6 मत हो जाएगा। अब देखिए हमें 1% का वैल्यू पता चल गया तो हम यहां से 100% का वैल्यू निकाल सकते हैं। 100% का वैल्यू क्या हो जाएगा, 600 हो जाएगा, यानी कुल मतों की संख्या अपने आप में क्या होगा 600 होगा। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, 600 निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन है एक परिवार के 4 सदस्यों की औसत आयु 12 वर्ष है, परंतु प्रत्येक के उम्र में 4 वर्ष का अंतर है, तो परिवार के सबसे छोटे सदस्य की आयु क्या है। हमें क्या निकालना है, परिवार के सबसे छोटे सदस्य की आयु निकालना है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में औसत आयु दिया है, हमें क्वेश्चन में औसत आयु दिया हुआ है, हमें जो है औसत आयु क्या दिया हुआ है, औसत आयु हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, 12 वर्ष दिया हुआ है। हमें औसत आयु क्या दिया हुआ है, 12 वर्ष दिया हुआ है। तो हम यहां से आयु का योग निकाल सकते हैं, हम यहां से आयु का योग निकाल सकते हैं।
आयु के योग निकालने के लिए यहाँ जो है सदस्य की संख्या से अगर हम औसत में गुना करेंगे तो हमारा निकल क्या जाएगा। अब देखिए सदस्य की संख्या क्या दिया हुआ है हमें क्वेश्चन में चार, यानी यहाँ से योग क्या हो जाएगा बारह गुने चार, यानी ये हमारा हो जाएगा अड़तालीस वर्ष हो जाएगा। अब देखिए हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि प्रत्येक के उम्र में चार वर्ष का अंतर है। तो देखिए हमने मान लिया हमने मान लिया कि जो सबसे छोटा सदस्य है उसकी आयु अगर एक्स वर्ष होगी तो उससे जो बड़ा सदस्य होगा उसकी आयु क्या होगी, एक्स प्लस का चार वर्ष होगी, और उससे जो बड़ा सदस्य होगा उसकी आयु क्या होगी, एक्स प्लस आठ वर्ष होगी, और उससे जो बड़ा सदस्य होगा उसकी आयु क्या होगी, एक्स प्लस बारह वर्ष होगी। अब देखिए हम यहां से आयु का योग निकाल सकते हैं। हम यहां से अगर आयु का योग निकालेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, x plus x plus चार प्लस एक्स प्लस आठ प्लस एक्स प्लस बारह। यहां से जो योग निकल के आएगा वो किसके बराबर होगा, अड़तालीस वर्ष के बराबर होगा। वो किसके बराबर होगा, अड़तालीस वर्ष के बराबर होगा। अब देखिए हम यहाँ योग करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, x plus x plus x plus x क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा चार एक्स हो जाएगा, प्लस हम यहाँ अगर योग करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, चार प्लस आठ बारह, बारह प्लस बारह क्या हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा, इक्वल टू हमारा क्या हो जाएगा, अड़तालीस हो जाएगा। अब देखिए इस चौबीस को अगर हम उस साइड लेके जाएंगे तो हमारा प्लस में तो माइनस में हो जाएगा, यानी अड़तालीस में से चौबीस माइनस करेंगे ये हमारा क्या हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा, यानी यहाँ से चार एक्स किसके बराबर हो जाएगा, चौबीस के बराबर हो जाएगा। यहाँ से हमारा एक्स क्या निकल के आ जाएगा, एक्स निकल के आ जाएगा छह वर्ष, एक्स क्या निकल के आ जाएगा, छह वर्ष। और हमसे पूछ क्या रहा है, सबसे छोटे सदस्य की आयु पूछ रहा है। तो देखिए सबसे छोटा सदस्य कौन है, एक्स है, यानी एक्स क्या निकल के आएगा, छह वर्ष निकल के आ गया, यानी सबसे छोटे सदस्य की आयु क्या होगी, छह वर्ष होगी। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दे एक पिता एवं पुत्र की आयु का अनुपात तीन इस टू एक है, यदि वर्तमान में दोनों के उम्र का योग एक सौ छियानवे वर्ष है तो पांच वर्ष बाद दोनों के उम्र का अनुपात क्या होगा। हमें क्या निकालना है, पांच वर्ष बाद का अनुपात निकालना है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में वर्तमान का हमें रेशियो दिया है, हमें क्वेश्चन में वर्तमान का रेशियो दिया हुआ है, हमें वर्तमान का रेशियो जो है पिता और पुत्र के बीच का दिया हुआ है, पिता और पुत्र के बीच का हमें रेशियो क्या दिया हुआ है, तीन इस टू एक दिया हुआ है। और हमें जो है वर्तमान के आयु का योग दिया हुआ है, हमें आयु का योग क्या दिया हुआ है, एक सौ छियानवे वर्ष दिया हुआ है। तो देखिए हमने मान लिया कि वर्तमान में पिता की आयु अगर तीन यूनिट होगी तो पुत्र की आयु कितना होगी, एक यूनिट होगी। तो हम यहां से अगर योग निकालेंगे, हम यहां से योग निकालेंगे तो योग हमारा क्या हो जाएगा, योग हो जाएगा चार यूनिट हो जाएगा। लेकिन हमें क्वेश्चन में योग क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में योग दिया हुआ है एक सौ छियानवे वर्ष दिया हुआ है। हमें क्या दिया हुआ है, एक सौ छियानवे वर्ष दिया हुआ है। हमें योग जो है एक सौ छियानवे वर्ष दिया हुआ है, यानी इस चार यूनिट का वैल्यू हमें क्वेश्चन में एक सौ छियानवे वर्ष दिया हुआ है। तो हम यहाँ से एक यूनिट का वैल्यू निकाल सकते हैं। एक यूनिट का वैल्यू क्या हो जाएगा, हम इसे चार से काटेंगे, ये चार से जाएगा, चार बार में हाथ में तीन छत्तीस, नौ बार में जाएगा, यानी एक यूनिट का वैल्यू क्या निकल के आ गया, उनचास वर्ष निकल के आ गया। एक यूनिट का वैल्यू क्या निकल के आ गया, उनचास वर्ष। यानी वर्तमान में पुत्र की आयु क्या होगी, वर्तमान में पुत्र की आयु उनचास वर्ष होगी।
और वर्तमान में पिता की आयु क्या होगी, वर्तमान में पिता की आयु होगी, यानी एक यूनिट का वैल्यू क्या है उनचास, तो तीन यूनिट का वैल्यू क्या हो जाएगा, हम उनचास में अगर तीन से गुना करेंगे ये हमारा क्या हो जाएगा, उनचास में तीन से गुना करेंगे ये हमारा हो जाएगा एक सौ सैंतालीस वर्ष, ये क्या हो जाएगा एक सौ सैंतालीस वर्ष हो जाएगा। अब देखिए हमसे पूछ क्या रहा है, हमसे पूछ रहा है पांच वर्ष बाद का, हमसे जो है पांच वर्ष बाद का हमसे रेशियो पूछ रहा है। तो देखिए पांच वर्ष बाद, पांच वर्ष बाद पिता की आयु क्या हो जाएगी, अगर वर्तमान में एक सौ सैंतालीस वर्ष है तो पांच वर्ष बाद कितना हो जाएगी, एक सौ सैंतालीस में हम पांच ऐड करेंगे ये हमारा क्या हो जाएगा एक सौ बावन वर्ष हो जाएगा, एक सौ बावन वर्ष हो जाएगा। और पांच वर्ष बाद पुत्र की आयु क्या हो जाएगी, अगर वर्तमान में उनचास वर्ष है तो पांच वर्ष बाद क्या हो जाएगी, चौवन वर्ष हो जाएगी। अब देखिए हम इसे दो से काटेंगे, ये दो से कितने बार में जाएगा, ये दो से चला जाएगा सात बार में हाथ में एक बारह, छह बार में जाएगा। और ये दो से कितने बार में जाएगा, दो से दो बार में हाथ में एक चौदह, सात बार में। यानी यहां से हमारा रेशियो क्या निकल के आ गया, पांच वर्ष बाद का हमारा रेशियो निकल के आ गया छिहत्तर इस टू सत्ताईस निकल के आ गया। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, छिहत्तर इस टू सत्ताईस निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन है एक क्रिकेट के मैच में भारत ने छह मैच जीता और नौ मैच हारा, तो जीते गए मैच का प्रतिशत क्या है। हमें क्या निकालना है, जीते गए मैच का प्रतिशत निकालना है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि भारत ने छह मैच जीता और नौ मैच हार गया। तो देखिए भारत जो है टोटल कितना मैच खेल रहा है, हम इसे ऐड करेंगे तो यहां से निकल के आ जाएगा, यानी टोटल जो है भारत पंद्रह मैच खेल रहा है। तो हमसे पूछ क्या रहा है, हमसे पूछ रहा है जीते गए मैच का प्रतिशत। तो देखिए भारत जो है छह मैच जीत रहा है, टोटल कितने मैच में से, पंद्रह मैच में से छह मैच जीत रहा है, गुने अगर हम सौ करेंगे तो यहां से हमारा क्या निकल के आ जाएगा, जीते गए मैच का प्रतिशत निकल के आ जाएगा। देखिए हम इसे तीन से काटेंगे तो ये तीन से दो बार में जाएगा, ये तीन से पांच बार में जाएगा, ये पांच से कितने बार में जाएगा, बीस बार में। हम यहाँ अगर गुना करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, चालीस प्रतिशत। यानी जीते गए मैच का प्रतिशत क्या निकल के आ गया, चालीस प्रतिशत निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन है एक रेलगाड़ी जिसकी लंबाई 150 मीटर है, उत्तर दिशा की तरफ 144 किलोमीटर पर घंटा की गति से चलते हुए 250 मीटर लंबी एक पुल को पार करने में कितना समय लेगी। अब देखिए यहाँ जो है एक रेलगाड़ी एक पुल को पार कर रही है। तो देखिए जब भी कोई रेलगाड़ी किसी पुल को पार करती है या किसी प्लेटफॉर्म को पार करती है या किसी दूसरे रेलगाड़ी को पार करती है तो उस केस में रेलगाड़ी अपनी लंबाई प्लस की जिसे पार करती है उसकी लंबाई के बराबर दूरी चलती है। तो देखिए यहां चली गई दूरी क्या हो जाएगा, यहां जो है पुल को पार करें तो यहां चली गई दूरी हो जाएगा रेलगाड़ी की लंबाई प्लस की पुल की लंबाई के बराबर दूरी हो जाएगा। तो देखिए हम यहां से दूरी निकाल सकते हैं, हम यहां से दूरी निकाल सकते हैं क्योंकि हमें रेलगाड़ी की लंबाई और पुल की लंबाई दिया हुआ है। तो देखिए पुल को पार करने में अपनी लंबाई प्लस की पुल की लंबाई के बराबर दूरी चलेगी। अब देखिए हम इसे ऐड करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा 400 मीटर हो जाएगा।
और हमें क्वेश्चन में स्पीड दिया हुआ है, हमें स्पीड क्या दिया हुआ है, हमें स्पीड दिया हुआ है 144 किलोमीटर पर घंटा। अब देखिए हमारा डिस्टेंस निकल के आ गया और हमें क्वेश्चन में स्पीड दिया हुआ है और हमसे टाइम पूछ रहा है, तो हम यहाँ टाइम निकाल सकते हैं। लेकिन जो हमारा डिस्टेंस निकल के आया है वो हमारा मीटर में निकल के आया है और जो हमें स्पीड दिया हुआ है वो किलोमीटर पर घंटा में दिया हुआ है। तो या तो इस डिस्टेंस को हमें किलोमीटर में चेंज करना पड़ेगा या हमें इस स्पीड को मीटर पर सेकंड में चेंज करना पड़ेगा। तो हम इस स्पीड को मीटर पर सेकंड में चेंज कर लेते हैं। तो देखिए मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए हमें इसमें गुना करना पड़ेगा पाँच बटा अठारह से। देखिए अठारह से एक सौ चौवालीस कितने बार में जाएगा, आठ बार में जाएगा। हम आठ में अगर पाँच से गुना करेंगे तो यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ से हमारा हो जाएगा चालीस किलो, चालीस मीटर पर सेकंड हो जाएगा। यानी स्पीड हमारा जो है मीटर पर सेकंड में क्या निकल के आ गया, चालीस मीटर पर सेकंड निकल के आ गया। तो हम यहाँ से टाइम निकाल सकते हैं, हम यहाँ से टाइम निकाल सकते हैं। अब देखिए टाइम निकालने के लिए हम इस डिस्टेंस में यानी 400 मीटर में हम भाग देंगे 40 मीटर पर सेकंड से, तो यहाँ से हमारा समय निकल के आ जाएगा। अब देखिए 40 से 400 कितने बार में जाएगा, 10 बार में, यानी यहाँ से हमारा टाइम क्या निकल के आ गया, 10 सेकंड निकल के आ गया। यानी रेलगाड़ी जो है उस पुल को कितना समय में पार कर जाएगी, 10 सेकंड में पार कर जाएगी। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन है एक परीक्षा में प्रत्येक उम्मीदवार हिंदी अथवा इतिहास दोनों लेते हैं, छियासठ प्रतिशत हिंदी तथा उनसठ प्रतिशत इतिहास लेते हैं। कुल उम्मीदवारों की संख्या तीन हजार थी। कितने उम्मीदवारों ने हिंदी और इतिहास दोनों लिए? हमें क्या निकालना है, दोनों विषय लेने वाले उम्मीदवार का संख्या निकालना है। अब देखिए टोटल उम्मीदवार का जो संख्या होगा वो अपने आप में क्या होगा, सौ प्रतिशत होगा। अब देखिए इस सौ प्रतिशत में से हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि छियासठ प्रतिशत हिंदी ले रहे हैं और हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि उनसठ प्रतिशत इतिहास ले रहे हैं। तो देखिए हमसे पूछ क्या रहा है, दोनों विषय लेने वाले उम्मीदवार का संख्या पूछ रहा है। तो देखिए अगर हम दोनों विषय लेने वाले उम्मीदवार का प्रतिशत निकाल लें तो हम यहां से संख्या बता पाएंगे, क्योंकि हमें जो है कुल उम्मीदवार का संख्या दिया हुआ है तीन हजार। तो देखिए हम इन दोनों प्रतिशत को ऐड करके यानी छियासठ प्रतिशत प्लस का उनसठ प्रतिशत को ऐड करके और हम इसमें से माइनस कर लेंगे सौ प्रतिशत, तो यहां से हमारा क्या निकल के आ जाएगा, दोनों विषय लेने वाले उम्मीदवार का प्रतिशत निकल के आ जाएगा। अब देखिए हम इसे ऐड करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा एक सौ पच्चीस प्रतिशत, माइनस करेंगे सौ प्रतिशत, यहां से हमारा क्या निकल के आ जाएगा पच्चीस प्रतिशत। यानी दोनों विषय लेने वाले उम्मीदवार का हमारा प्रतिशत क्या निकल के आएगा, पच्चीस प्रतिशत निकल के आ गया। अब देखिए टोटल उम्मीदवार का हमें संख्या दिया हुआ है, यानी सौ प्रतिशत का वैल्यू हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है तीन हजार। तो हम यहां से पच्चीस प्रतिशत का वैल्यू निकाल सकते हैं। पच्चीस प्रतिशत का वैल्यू क्या हो जाएगा, पच्चीस प्रतिशत का वैल्यू क्या हो जाएगा, सौ को पच्चीस बनाने के लिए हम इसमें चार से भाग देंगे। अब देखिए अगर हम इस साइड चार से भाग दे रहे हैं तो हमें इस साइड भी चार से भाग देना पड़ेगा, यानी अगर हम तीन हजार में चार से भाग देंगे तो ये कितने बार में जाएगा, सात सौ पचास बार में। यानी दोनों विषय लेने वाले उम्मीदवार का संख्या क्या निकल के आ गया, सात सौ पचास निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अगर क्लास अच्छा लगे तो क्लास को लाइक करिएगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और क्लास को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए बाय बाय।